हेलो फ्रेंड्स वेलकम यॉल ऑन यॉर पीडी एजुकेशन सो फ्रेंड्स विंटर एडमीशन और वीकन से एडमीशन आफ सेकिंड सेम के अंदर जो अपडेट्स आपको मैं लेके आता हूँ तो उसी में बिरला इंसीजूट आफ टेकनोलजी में सरा रांची के अंदर जो है वहाँ पर अडमीशन के फॉर्म आउट हूँ है तो जैसी आप करण्ट अडमीशन के उपर जाओगी तेन आपको यहाँ पर पिएजडी अडमीशन के अंदर यह मिल जाएगा ओके एंड इसका इन्फरमीशन ब्रॉशर एपलाई करने के लिए स्टार्ट डेट लास्ट डे अडमीशन ले सकते हो आप लोग ओके तो यह डेट सुगह रहा है इसका जिसे आप देख सकते हो ऑनलाइन एंटरेंस टेस्ट थर्ड नवेंबर को होने वाला है इंटर्व्यू फॉर्थ टू बैसिकली फॉर्थ नवेंबर को होगा टू स्लोट के अंडर टेन टू वन टू टू फाइफ एंड जो फस्ट लिस्ट आएगी वो 6 नवेंबर को आपको मिल जाएगी और 9 नवेंबर आपका ये अडमीशन फॉर्ट प्रसेस स्टार्ट हो जाएगा ओके अब अपलाई करने के लिए यहां पर आप देख सकते हैं यह कुछ इन्होंने लिंक दिया है ऑनला अफ्टर बी टेक देट इस डिरेक्ट पीएडी में अपलाई करोगे देन आपका 8CGP होना चाहिए अदर्वाइज अगर आप आप आफ्टर एम्टेक अपलाई कर रहे हो देन आपका CGP 6 से काम चल जाएगा ओके नव यहां पर आप देख सकते हैं रिलेक्सेशन 5% SCST को है and fellowship यहां पर आप देख सकते हैं 25,000 पर मन्त for first two year and 28,000 पर मन्त for next year तो यह कुछ यहां पर आप देख सकते हैं जो आपको IRF weekend से मिलेगा so यह कुछ seats हैं यहां पर and यह departments है and selection process देखिए बहुत अच्छे से explained है general category का जो online entrance test होगा 30% marks academic record के 60% जिसके अंदर आपका BTEC percentage and gate interview 40 marks and total आपका हो जाएगा basically 200 okay तो यह कुछ selection process रहेगा and 45% minimum selection criteria आपका है okay यह आप देख सकते हैं कि questions कैसे आने वाले हैं interview के अंदर and कहां कहां से आपका questions आएगा वो बीनों ने बताया है कि gate का syllabus है उसी में से question यहां पर आएगे okay so I hope friends यह आपको help रहा होगा बाकी आगे यह documents वेरा given है इसको आप जाके देख सकते हैं okay number of vacancy आप देख सकते हो कितनी है तो पूरा detail में यहां पर given है तो इसको आप देख लेना एक बार इसके go through हो जाओ okay so thank you very much friends I hope आपको यह update अच्छा लगा होगा thank you very much